हेलो दोस्तों, कल वाली इस वीडियो में मैं आपको ट्रिनिटी लेजेंड एक्सक्लूसिव क्वेस्ट के बारे में सब कुछ बता चुका हूँ और ये चार क्यू आपको कैसे मिलेंगी ये भी पूरी तरह से डिस्क्राइब किया था, इसलिए आप इस वीडियो को देख लें। आज इस क्वेस्ट के बारे में कुछ स्पेशल अपडेट्स आ गए हैं, तो आज की वीडियो में इन्हीं अपडेट्स के बारे में बात करेंगे। तो इस क्वेस्ट की ये पहली क्यू जो कि पूल पास के फ्री सेक्शन में मिलेगी और इसको वो लोग मैक्स कर पाएंगे जो कि प्रीमियम पास परचेस कर लेंगे। दूसरी क्यू ब्लास्ट प्रोसेसिंग क्यू, ये आपको नॉर्मल और गोल्डन स्पिन में मिलेगी। इसको भी आप मैक्स कर सकते हैं। आप जितने ज़्यादा स्पिन यूज़ करेंगे इस क्यू के पीसेस आपको मिलते जाएंगे। मोस्ट प्रोबेबली ये क्यू 94 पीसेस में मैक्स हो जाएगी। इस क्वेस्ट की जो सबसे इंटरेस्टिंग क्यू है वो Showdown वाली क्यू है। इसका नाम है 8 Bit Showdown क्यू। अब कल की वीडियो में मैंने प्रेडिक्शन किया था कि ये 10 लोगों को मिलेगी, लेकिन नहीं, ये 15 लोगों को मिलेगी। Showdown के लीडर बोर्ड पर जो टॉप 15 लोग होंगे उनको ये क्यू मिल जाएगी और इसका डिस्ट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुल 26 लोगों की लीग होगी और 16 से लेकर 26 तक 10 लोग ऐसे होंगे जिनको इस क्यू का एक भी पीस नहीं मिलेगा। 11 से 15 तक जो लोग होंगे उनको 4 पीसेस मिलेंगे, मतलब उनको ये लेवल 1 की क्यू मिल जाएगी। नंबर 4 से लेकर नंबर 10 तक जो लोग रहेंगे उनको 10 क्यू पीसेस मिलेंगे। सेकंड और थर्ड रैंक पर जो लोग रहेंगे उनको 34 पीसेस मिल जाएंगे। अब जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि जो भी इस Showdown का 8 Bit Showdown का गोल्ड कप जीतेगा उसको ये क्यू Level Max की मिलेगी। 94 पीसेस मिल जाएंगे और ये क्यू वो आसानी से मैक्स कर ले जाएगा। ये तीनों क्यू हासिल कर लेने के बाद ये फ्री वाली पिक्सल नाइट क्यू और ये अवतार फ्री में क्लेम करने का मौका मिल जाएगा। इस क्यू के स्पेसिफिकेशन इस तरह के होंगे और इसके मैक्स होने के मुझे तो नहीं लगता कि इस इवेंट में कोई चांसेस हैं। अब एक ख़ास बात और ये रहेगी कि ये दोनों इवेंट Showdown और Trinity Legend एक्सक्लूसिव क्वेस्ट 21 से 26 तक चलेंगे और आपके पास अपना प्राइज़ 2 अगस्त तक क्लेम करने का मौका रहेगा। बस दोस्तों यही था छोटा सा अपडेट। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। अगर पुराने सब्सक्राइबर हैं तो इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखें। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।